हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel APNA SAPNA में। दोस्तों, मैं हमेशा की तरह उपस्थित हूँ आपके सपनों का हल लेके। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे YouTube channel APNA SAPNA में नए हैं तो हमारे YouTube channel APNA SAPNA को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले SAPNO ka matlab पता चल सके। तो दोस्तों, आज हम सपने के विषय में बात करेंगे कि अगर आप अपने सपने में पंडाल देखते हैं, पंडाल बनाते हुए देखते हैं, किसी भी परिस्थिति में अगर आपको सपने में पंडाल दिखाई देता है तो यह सपना आपके आने वाले जीवन में क्या प्रभाव डालता है। दोस्तों, सोने के बाद हम कई प्रकार के सपने देखते हैं और सुबह उठने के बाद उसी सपने के बारे में व्याख्या करते हैं, उस सपने के बारे में सोचते हैं कि आखिर जो सपने आते हैं क्यों आते हैं और इन सपनों का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, सपने को लेकर स्वप्न शास्त्र का मानना होता है कि जो भी सपने हम रात को सोने के बाद देखते हैं वह सपने हमारी भूतकाल की घटी घटनाएँ एवं भविष्य में होने वाली घटनाएँ को स्वप्न फल के द्वारा दर्शाती है। कुछ सपने में शुभ संकेत देती है, वहीं कुछ सपने में अशुभ संकेत देती है। और ऐसा ही माना गया है सपने में पंडाल देखना। दोस्तों, सपने में पंडाल देखना यह एक शुभ और एक बेहद ही अच्छा स्वप्न माना गया है। माना जाता है अगर आपको सपने में पंडाल दिखाई देता है तो आने वाले जीवन में आपको आपके कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी एवं साथ ही साथ आपके परिवार में कोई उत्सव या महोत्सव जैसे कार्य होने की ओर संकेत करती है सपने में पंडाल देखना। तो दोस्तों, कुल मिला के सपने में पंडाल देखना यह एक शुभ और एक अच्छा स्वप्न माना गया है। वहीं स्वप्न शास्त्र कहता है कि जब भी आपको ऐसे शुभ और अच्छे स्वप्न दिखाई दे तो ऐसे सपने किसी को बताना नहीं चाहिए, किसी के सामने व्यक्त नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से सपने पूरे होने की संभावनाएं कम हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद दोस्तों।